अस्सलाम वालेकुम अब्बू। वालेकुम सलाम बेटा। अम्मी अब्बू, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। जी जी बोलो। लोगों को पता है कि अब मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़े फ़ैसले का टाइम आ गया है।
बेटा हम समझे नहीं तुम क्या कहना चाहते हो।
अम्मी, जैसे कि आपको पता है कि मैंने अभी मैट्रिक के इम्तिहानात दिए हैं और अब मुझे अपनी ज़िंदगी के लिए फ़ील्ड का इंतखाब करना है। जी जी बेटा, हमने जा, हम जानते हैं। तो तुमने क्या सोचा है इस बारे में? अब्बू, मैं मेडिकल लेना चाहता हूँ। मुझे बहुत शौक़ है कि मैं भी वो वाइट कोट पहनूँ, स्टेथोस्कोप हो, लोग डॉक्टर डॉक्टर कहकर बुलाएं और मैं लोगों का इलाज करूँ। बेटा, क्योंकि इस फील्ड में मुकाबले और मेहनत की बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, क्या तुम कर पाओगे वो? इंशाअल्लाह, आप दोनों बस दुआ करें। ये मैंने कह तो दिया है कि बट अब मैं करूँगा ये कैसे? मुझे तो कुछ आइडिया ही नहीं है। जो मेरे दोस्त थे वो उनसे भी अब राब्ता नहीं है। अब ऐसा करता हूँ, या तो वाई टी यूट्यूब से इसकी कुछ गाइडलाइंस की वीडियोस देखता हूँ, तो एक अपना एक टाइम टेबल बनाता हूँ। बेटा, काम कैसे जा रहा है? कोई परेशानी तो नहीं हो रही ना? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है। सब नया है तो बस आहिस्ता आहिस्ता सीख रहा हूँ। The first position goes to the most intelligent girl of the class. ये सब कैसे कर लेते हैं? मुझे तो कुछ समझ नहीं आता। और ऊपर से पूरी मार्क्स। या मैं कुछ कर पाऊँगा इन सब के आगे? ये तो सब कुछ पढ़कर आ गए हैं, मैं क्या मेरा सिलेक्शन भी हो पाएगा? मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है हमेशा?
बेटा क्या हुआ?
अम्मी, मैंने इतना पढ़ा था टेस्ट का, मगर फिर भी मैं हार गया। इतने लोगों से मैं कैसे मुकाबला करूँगा?
बेटा ज़िंदगी में तुम जहाँ भी जाओगे मुकाबला तो होगा ही होगा। एंड ऐसा काम एंड ऐसे कामों में ये ज़रूरी थोड़ी होता है कि तुम कितनी मेहनत कर रहे हो, ये भी उतना ही ज़रूरी होता है कि तुम्हारे साथ वाले कितनी मेहनत कर रहे हैं। इसलिए निराश ना हो, मेहनत करो, आहिस्ता आहिस्ता सीख जाओगे चीज़ों को किस तरह से मैंने टैकल करना है। और ये हमेशा याद रखना, जो चैम्पियंस हार से सीखते हैं, जो चीज़ उन्हें बुरा वक्त सिखाता है वो कभी अच्छा वक्त नहीं सिखा सकता। बुरा वक्त सिखाता है कि कौन सी गलतियां मैंने की थी, कैसे मैं इनको मैंने इनको ठीक करना है। और जब बेटा तुम अपनी इन गलतियों का जायज़ा ठीक से लोगे ना, तुम कामयाब बन जाओगे। यही होता है साइकिल, इसी तरह से सक्सेसफुल इंसान बनते हैं।
ठीक है अम्मी, मैं समझ गया। अब मैं दिल लगा कर मेहनत करूँगा एंड मेरी जो इस बार गलतियाँ हुई हैं उन्हें ठीक करूँगा एंड अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा। कल क्या मुझे ये रिग्रेट ना हो कि मैंने ट्राई नहीं किया। ये मैं मैं अपनी ज़िंदगी से, आने वाली ज़िंदगी से मैं ऐसा ना हो कि मुझे ये कहना पड़े कि काश मैं कर सकता, काश ये भी मुझसे हो जाता।
बेटा कामयाबियाँ तुम्हारे कदम चूमें इंशाअल्लाह।
वैसे किसी ने सच ही कहा है कि जब भी तुम परेशान हो अपने अम्मी अब्बू से बात करो, उन्हें याद करो, रास्ते खुद ही बन जाते हैं। अब मैं दिल लगाकर मेहनत करूँगा, पढ़ूँगा और इंशाअल्लाह। बेटा, तुम्हारी अम्मी बता रही थी तो तुम परेशान थे। जी अब्बू, मगर अब मैं समझ गया हूँ कि मुझे क्या करना है। बेटा, ऐसा करो कि तुम्हारे कज़िन की शादी है, वहाँ चलो, माइंड भी फ्रेश हो जाएगा और कुछ स्ट्रेस से रिलीफ भी हो जाओगे।
हाँ बेटा, चलो हमारे साथ।
नहीं अब्बू, कल मेरा टेस्ट है और मुझे उसकी तैयारी करनी है, आप जाएं, मैं पढ़ूंगा घर पर बस। कुछ टाइम चहलकदमी कर लेता हूँ ताकि दिमाग फ्रेश हो।
सुनिए, मुझे तो परेशानी होने लगी है इस लड़के की।
टेंशन ना लो, मुझे यकीन है ये कर लेगा। दिन गुजरे, रातें गुजरी, फिर आया वो दिन जिसके लिए की थी सारी मेहनत।
The Day of Judgment.
पेपर कैसा गया बेटा? अब्बू सही गया, मैंने अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट दिया है। अच्छा, रिज़ल्ट का कुछ पता है कि कब आएगा? अब्बू बस कुछ ही वक्त में मोबाइल्स पर आ जाएगा, ईमेल्स के थ्रू। हेलो शर्मा जी, बताएं आपके बेटे का क्या बना? बट भाई मेरे बेटे का तो नहीं हो पाया, लेकिन लेकिन आपके बेटे का हमने चेक किया, आपको बहुत मुबारक हो, आपके बेटे का सिलेक्शन हो गया है। क्या वाकई? मुबारक हो, या अल्लाह तेरा शुक्र है, तुमने अपने हिफ्ज़ ईमान में रखा। बेटा शाबाश, तुम्हारा एडमिशन हो गया है। हैं क्या वाकई?
तुमने हमारा सर फ़ख्र से ऊंचा कर दिया है। मुबारक हो बेटा तुम्हें।
जज़ाकल्लाह अम्मी अब्बू, ये सब आपकी दुआओं का ही नतीजा है।